हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इस टाइप के मैथ ट्रिकी क्वेश्चन को हल करना सिखाएंगे और इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस टाइप के प्रश्न में 99% लोग फेल हो जाते हैं। अगर इस वीडियो को आप लोग अंत तक देख लेते हैं तो आप लोगों की सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी और आप लोगों से कभी गलतियां नहीं होगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ प्रश्न है 101 क्यूब माइनस 101 स्क्वायर, इसको क्या करना है, सॉल्व करना है। इस टाइप के प्रश्न को कैसे सॉल्व किया जाता है आइए सीखते हैं। जैसे इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, मान लीजिए अगर 2 है, इस पे पावर कितना है, क्यूब है यानी 3 है, तो इसको कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे 2 जो है आपस में 3 बार गुना में है, ठीक, यहाँ पावर 3 है, इसका मतलब क्या है कि 2 जो है आपस में 3 बार गुना में है। उसी प्रकार से यहाँ क्या है, 101 पे पावर क्यूब है यानी 3 दिए हुआ है, तो क्या करेंगे 101 को 3 बार आपस में गुना करके लिखेंगे, ठीक। तो चलिए 101 को पहले लिख लेते हैं। तो 101 को जब 3 बार लिख लिए गुना में, उसके बाद यहाँ माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे। उसके बाद यहाँ क्या है, 101 पे पावर स्क्वायर है यानी 2 दिए हुआ है, तो इसका मतलब क्या है कि ये 2 बार गुना होगा, तो 101 को जो है 2 बार क्या करेंगे, गुना में लिख देंगे, ठीक। अब इसके बाद क्या होगा, हम लोग देखेंगे कि इस दोनों में कॉमन क्या आने वाला है। तो यहाँ 2 बार गुना में है 101 और इसमें भी 2 बार मिल जा रहा है, यानी इसमें से 2 बार जो 101 है उसको बाहर ले लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा, ठीक। तो 101 को क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे, वो भी 2 बार, क्योंकि 2 बार इसमें भी है, 2 बार इसमें भी है। तो ब्रैकेट के अंदर में क्या बच जाएगा, यहाँ से 101 बचेगा तो 101 लिखेंगे। उसके बाद यहाँ माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह देंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ से 101 जो है 2 बार बाहर कॉमन आ गया है, तो यहाँ क्या बच गया, 1 बच गया, ठीक। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ 101 गुना 101 है, मान लीजिए अगर लिखा हुआ है 2 गुना 2, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 2 स्क्वायर, क्योंकि 2 बार 2 जो है गुना में है, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। इसी प्रकार से यहाँ 101 गुना 101 है, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 101 के इसका स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। उसके बाद ब्रैकेट के अंदर क्या है, यहाँ 101 माइनस 1 है, तो 101 में से जब 1 को घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, 100 हो जाएगा। तो ब्रैकेट से जब बाहर आएगा तो गुना में हो जाएगा, तो यहाँ 100 लिख देंगे, ठीक। उसके बाद अब क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ क्या है, 101 पे पावर स्क्वायर है, यानी यहाँ 2 है, तो इसको 2 बार गुना करना होगा। तो आइए पहले इसको ट्रिक से निकालना सीखते हैं कि जब भी 101 का स्क्वायर निकालना हो या 100 के लग पास कोई भी संख्या का अगर स्क्वायर निकालना हो तो उसको कैसे ट्रिक से शॉर्टकट निकाल सकते हैं, आइए यहाँ सीखते हैं। यहाँ क्या है, 101 है, इस पे पावर स्क्वायर दिए हुआ है, तो इसको कैसे स्क्वायर निकाला जाता है आइए सीखते हैं। यहाँ क्या है, 101 है, तो ये देखेंगे कि 100 से कितना ज़्यादा है, तो 100 से एक ज़्यादा है, यानी 101 जो है 100 से एक ज़्यादा है, ठीक। तो एक जो है इसमें जोड़ देंगे तो 101 और ये एक जोड़कर कितना हो जाएगा, 102 हो जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे 102 लिखेंगे, ठीक। उसके बाद कितना ज़्यादा था, एक ज़्यादा था, तो इसका स्क्वायर कर देंगे, यानी एक का स्क्वायर करेंगे तो एक ही आएगा, लेकिन इसको दो संख्या में लिखा जाता है, तो एक को दो संख्या में कैसे लिखेंगे, यहाँ जीरो लेंगे, यहाँ एक लेंगे, ये दो अंक में हो गया, तो इसको क्या करेंगे, यहाँ लिख देंगे, यानी 101 का स्क्वायर इतना ही आएगा। हम लोग क्या किए हैं, यहाँ पहले देख लिए हैं ये 100 से कितना ज़्यादा है, तो 100 से एक ज़्यादा था, तो एक जो ज़्यादा था इसमें जोड़ दिए हैं तो 102 आ गया है। अब जितना ज़्यादा है उसका स्क्वायर करेंगे, उसका स्क्वायर करेंगे तो एक आएगा। अब क्या करेंगे, इसमें दो अंक लेना है, तो दो अंक लेने के लिए इसमें कुछ जोड़ नहीं सकते हैं, लेकिन जीरो इसमें ले सकते हैं, तो जीरो एक लिखेंगे तो बात एक ही आएगा क्योंकि वो एक ही रह जाएगा। तो उसी तरह हम लोग क्या किए हैं, जीरो एक यहाँ ले लिए हैं, तो ये जो आया यही 101 का क्या हो गया, स्क्वायर हो गया, ठीक। तो 101 के स्क्वायर की जगह पे क्या करेंगे, इसको लिख देंगे। तो यहाँ जब इसको लिख दिए उसके बाद क्या है, यहाँ गुना का चिन्ह है तो गुना का चिन्ह देंगे, उसके बाद यहाँ 100 है तो 100 लिखेंगे, ठीक। अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ क्या है 10,201 में 100 से क्या करना है, गुना करना है। मान लीजिए अगर कोई भी संख्या हो वो दो है, ठीक। अगर इसमें क्या करेंगे, 100 से गुना करेंगे तो वो कितना हो जाएगा, यहाँ दो का दो लिख देंगे। अब देखेंगे जिससे गुना करना है उसमें कितना जीरो है, तो इसमें दो जीरो है तो इसके साथ क्या करेंगे, दो जीरो लगा देंगे, ठीक। यानी 100 से जब गुना करेंगे तो सिर्फ दो जीरो लगा देंगे तो वो 100 से गुना हो जाएगा। तो उसी प्रकार से यहाँ जितना है उतना उतार लेंगे। पहले यहाँ 10,201 है तो 10,201 लिख लेंगे। उसके बाद यहाँ 100 से गुना करना है, यानी इसमें दो जीरो लगा देंगे तो ये 100 का गुना हो गया। यानी 100 से गुना करने के बाद ये जो आया यही इसका आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी इस टाइप के प्रश्न को बिल्कुल इसी प्रकार से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। I hope कि इस वीडियो में आप लोग अच्छे से समझे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.